हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? और आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं बहुत ही हेल्दी और बहुत ही tasty tasty fruit custard bread pudding. और ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है और बनाना बहुत ही आसान है। तो आप भी इसी तरीके से ज़रूर बनाएं। आप चाहें तो Ramzan में इसे बनाएं या ईद के मौके पर बनाएं या किसी भी फंक्शन में बनाएं या जब भी आपका दिल करे खाने को तब भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कुल आखिर तक। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर आधा लीटर दूध ले लिया है। दूध को हम अच्छे तरीके से गर्म होने देंगे और उबाल आने के बाद लगभग एक से दो मिनट के लिए और हम अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। और यहाँ पर हमने ठंडा दूध लिया है एक कप और यहाँ पर हमने कस्टर्ड पाउडर लिया है वनीला फ्लेवर का। आप चाहें तो कोई से भी फ्लेवर का ले सकते हैं, लेकिन वनीला फ्लेवर ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब हम इसमें दूध में कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे। तो लगभग यहाँ पर हमने चार से पाँच चम्मच हमने एक कप दूध में कस्टर्ड पाउडर डाला है। तो इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना हो, कोई गुठली या गांठें ना पड़े। तो इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने कस्टर्ड पाउडर को दूध में अच्छी तरीके से घोल दिया है। तो दूध भी हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और जब भी आप कस्टर्ड पाउडर दूध में डाल रही हूँ तो उसको अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लें और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और अच्छी तरीके से दूध को मिक्स करते जाएंगे इस तरीके से। और आप देख सकते हैं दूध धीरे धीरे करके गाढ़ा होता जा रहा है और ये अच्छी तरीके से गाढ़ा हो चुका है। और इसी तरीके से हम लगातार चलाते जाएंगे। और अब हम गैस को बंद कर देते हैं। और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कस्टर्ड बनकर तैयार हुआ है। बहुत दूध हमारा एकदम अच्छी तरीके से गाढ़ा हो चुका है जैसा कि हमें चाहिए। तो गैस को हमने बंद कर दिया है। तो अब हम इसमें लगभग एक कप शक्कर डालेंगे और शक्कर को भी अच्छी तरीके से हम इसको मिक्स कर देंगे। और हमारा दूध यानी कि कस्टर्ड जो हमने बनाया है वो अभी गर्म है, तो चीनी इसमें घुल जाएगी अच्छी तरीके से। आप चाहें तो जब दूध गर्म कर रहे हो तभी इसे डाल दें शक्कर को और अच्छी तरीके से इसमें घुल जाने दें। तो इसे अब हम ठंडा होने देते हैं। तो यहाँ पर हमने ब्रेड ली हुई है, टूटी फ्रूटी ब्रेड, और यहाँ पर हमने मिक्स फ्रूट लिया है, केला है, अनार, सेब और स्ट्रॉबेरी और अंगूर बारीक कटे हुए। तो यहाँ पर ब्रेड हमने लिया है और यहाँ पर हमने जैम लिया हुआ है।
आप चाहें तो सादा ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर टूटी फ्रूटी ब्रेड लिया है, स्वीट ब्रेड, और ये थोड़ा सा मीठा होता है। तो इस पर हम जैम लगा लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए हमने जैम लगा लिया है और एक ब्रेड के ऊपर इस तरीके से हम जैम को कवर कर देंगे ब्रेड से। ये देखिए इस तरीके से हम सारे ब्रेड को कवर करेंगे। और यहाँ पर हमने ये कस्टर्ड पाउडर जो हमने बनाया था, कस्टर्ड हमने दूध का जो बनाया था, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। और इसमें हम सारे मिक्स फ्रूट डाल देंगे। आपको जो भी फ्रूट पसंद हो या जो भी फ्रूट अवेलेबल हो तो वो आप वो सारे फ्रूट यहाँ पर ले सकते हैं। तो इसमें हमने सारे फ्रूट डाल दिए हैं, बस थोड़े से बचा लिए हैं गार्निश करने के लिए। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे आपस में। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक डिश डिश लिया हुआ है, बेकिंग डिश जिसे कहते हैं। और इसमें हम सारी चीज़ों को असेंबल करेंगे। तो सबसे पहले हम नीचे fruit custard डालेंगे। जो हमने fruit custard बनाया है उसको हम सबसे पहले नीचे उसकी लेयर लगाएंगे और इसे अच्छी तरीके से हम फैला लेंगे चारों तरफ से। और यहाँ पर हम एक ब्रेड रखेंगे इस तरीके से। आप चाहें तो ब्रेड के ऊपर शुगर सिरप डाल सकते हैं या फिर कोई भी फ्रूट जूस हो वो आप डाल सकते हैं, ताकि ब्रेड अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। लेकिन मैं यहाँ पर कोई भी फ्रूट जूस का यूज़ नहीं कर रही हूँ और शुगर सिरप, क्योंकि जैम वगैरह सारे मीठे हैं इसमें, तो इसलिए मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ। fruit custard डालने के बाद ये अपने आप थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको ब्रेड को अच्छी तरीके से कवर कर दिया है fruit custard के ऊपर। और ऊपर से हम फिर से fruit custard डालेंगे और ब्रेड को अच्छी तरीके से हम कवर कर लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से डालें ताकि सारे ब्रेड में अच्छी तरीके से fruit custard एब्जॉर्ब हो जाए। ये देखिए इस तरीके से हम डाल देंगे। और चम्मच की मदद से इसे अच्छी तरीके से चारों कोनों में अच्छी तरीके से फैला लें अच्छी तरीके से ब्रेड, ताकि सारी तरह अच्छी तरीके से कवर हो जाए। और यहाँ पर हमने व्हिप क्रीम ली है और ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ही आप डालें, वरना ये ऑप्शनल है। तो मेरे पास व्हिप क्रीम थी तो मैंने यहाँ पर ऊपर से इसके डाल दी है। और व्हिप क्रीम का भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ पर हम fruit custard को व्हिप क्रीम से कवर करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम अच्छे तरीके से कवर कर देंगे।
और अब हम ऊपर से बारीक कटे हुए जो हमने फ्रूट्स बचाए हुए थे वो हम ऊपर से डाल देंगे। इस तरीके से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद ऊपर से गार्निश करेंगे। और ये देखने में बेहद खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही लजीज लग रहा है देखने में और खाने में भी उतना ही लजीज है, बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएँ ये fruit custard bread pudding और ये बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। और चलिए इसे हम फ्रिज में रख देंगे लगभग एक से दो घंटे के लिए, ताकि अच्छी तरीके से सेट हो जाए और अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। तो इसे हम फ्रिज में रख देंगे। और फ्रिज से निकालने के बाद हमने यहाँ पर इसे रखा है। और तो चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। ये अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। तो एक चम्मच की मदद से इस तरीके से हम इसे कट लगाएंगे। ये देखिए, और इसे हम इस तरीके से निकालेंगे और इसे हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी ये कस्ट, fruit custard bread pudding बनकर तैयार है और बहुत ही लजीज लग रहा है देखने में, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। मैंने इसे दो से तीन बार ट्राई की है, तो आप भी एक बार तो ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये fruit custard bread pudding की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।